हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एनिमे की इस दुनिया में। तो इस एपिसोड के स्टार्टिंग में हम लोग विल को देख पाते हैं, जो कि ड्यूक को मारने के बाद बहुत थक चुका था। वो अब अपने मन में सोच रहा होता है कि मैं भी अब बहुत ज्यादा थक चुका हूँ और मेरी स्वॉर्ड भी नॉर्मल हो गई है, पर आखिर वो अटैक था क्या? वहीं पर अब विग्नेल कहने लगता है कि आखिरकार इसने ग्रैंड ड्यूक को हरा ही दिया, जिसके बाद कोलेट विल को आवाज लगाती है, मगर तभी उन सभी को यह एहसास हो जाता है कि अब उनकी तरफ बहुत सारे मॉन्स्टर्स बढ़ रहे होते हैं। पर हम देखते हैं कि उन सभी में से किसी के भी पास उन सभी मॉन्स्टर से लड़ने की ताकत नहीं बची होती है। वहीं दूसरी तरफ हम लोग प्रोफेसर वोकनर और प्रोफेसर एडवर्ड को भी देखते हैं, जो कि उन लोगों की मदद करने के लिए जा रहे होते हैं। प्रोफेसर वोकनर एडवर्ड से कह रहे होते हैं कि ऐसे तो हम लोग वहाँ पर टाइम से नहीं पहुँच पाएंगे, जिस पर प्रोफेसर एडवर्ड भी एग्री करते हैं। जिसके बाद वापस से हम लोग विल और बाकी सभी लोगों को देखते हैं, जिनके ऊपर अब मॉन्स्टर ने अटैक कर दिया था। और हम देखते हैं कि जैसे ही एक मॉन्स्टर जूलियस पर हमला करने वाला होता है कि तभी वहाँ पर मेजा वंडर का किंग आरोन आ जाता है, जो कि एक ही अटैक से वहाँ पर मौजूद सभी मॉन्स्टर्स को खत्म कर देता है। और तभी वहाँ पर प्रोफेसर वोकनर और एडवर्ड भी पहुँच जाते हैं और तब वो सभी लोग मेजा वंडर के किंग आरोन को देखकर हैरान हो जाते हैं। आगे विल आरोन को देखकर अपने मन में सोचता है कि यह तो सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट मजिशियन है, पर आखिर ये यहाँ पर कर क्या रहे हैं? इनके साथियों के पास तो डंजन में जाने का सामान है, तो इसका मतलब क्या ये किसी फ्लोर से वापस आ रहे हैं? जिसके बाद हम लोग आरोन को देखते हैं, जो कि अब उन सभी स्टूडेंट्स की तारीफ करने लगता है, क्योंकि वो लोग बिना किसी के सपोर्ट के ड्यूक को हराने में कामयाब हो चुके थे। अब तारीफ सुनना किसे अच्छा नहीं लगता? मुझे तो बहुत अच्छा लगता है, आपको भी लगता होगा। और अब अपनी तारीफ सुनकर वो सभी लोग भी बहुत ज्यादा खुश हो जाते हैं। आगे फिर विल हम सभी audience को बताता है कि किंग के आने से सभी मजिशियन और एल्फ तो खुशी के मारे उनके सम्मान में झुक गए और सभी लोगों की अटेंशन उन्हीं की तरफ थी, मगर मेरी आंखें किसी और को देख रही थी। किसको है? किसको? अरे ठरकुल्लो, कोई लड़की की बात नहीं हो रही है। हम देखते हैं कि आरोन का एक साथी विल के पास आता है और कहने लगता है कि मैं बहुत ज्यादा सरप्राइज्ड हूँ, किसने सोचा था कि स्वॉर्ड अभी भी जिंदा होगी। इसके बाद वो बंदा विल से उसका नाम वगैरह पूछने लगता है और वो अपना नाम फिन बताता है। जिसके बाद सीन शिफ्ट होता है और अगले सीन में हम लोग उन्हीं दोनों इंट्रूडर्स को देखते हैं, जहां पर अब एक इंट्रूडर दूसरे वाले इंट्रूडर से कहने लगता है कि अच्छा हुआ कि हम लोग इसे जल्द से जल्द यहाँ पर लेने आ गए, क्योंकि अगर हम लोग ने ऐसा नहीं किया होता तो वो लोग हमें पकड़ लेते। जिस पर दूसरा इंट्रूडर कहता है कि अब जब हम लोगों ने अपना मिशन पूरा कर ही लिया है तो चलो पार्टी करते हैं। हाँ करो करो, हम लोग भी आ रहे हैं, चलो रे सब लोग। जिसके साथ ये सीन शिफ्ट होता है और अगले सीन में हमें बताया जाता है कि इस भयानक इंसिडेंट के बाद ऑल स्टूडेंट प्रैक्टिस को रोक दिया गया है, क्योंकि इस इंसिडेंट के दौरान एकेडमी के 11 प्रोफेसर मारे जा चुके हैं। हाँ, मगर उन प्रोफेसर के एफर्ट्स की वजह से सारे स्टूडेंट सही सलामत बच गए हैं। साथ ही में आई विटनेसेस की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग उन इंट्रूडर्स पर वारंट भी निकाल दिए गए हैं, मगर उन इंट्रूडर्स को अभी तक कोई ढूंढ नहीं पाया है। उन लोगों को ढूंढने के लिए सीआईडी दया को भेजना पड़ेगा, अभिजीत को भी। जिसके बाद दूसरी तरफ हम लोग व्हील और बाकी लोगों को एकेडमी के हॉस्पिटल में देखते हैं। हाय रे कमर टूट गई, माथा टूट गया, ऐसा नाटक वो लोग नहीं कर रहे थे, हम ही लोग करते हैं। वहाँ पर अब सभी लोग इंट्रूडर के बारे में बात कर रहे होते हैं कि कैसे वो लोग कितने पागल थे कि उन्होंने प्रोफेसर को भी मार दिया, और कैसे अगर मेजा वंडर का किंग आरोन वहाँ पर नहीं आया होता तो वो लोग मारे जा चुके होते। खैर इसके बाद लिहाना सभी लोगों से कहती है कि इस खतरनाक इंसिडेंट के बाद भी हम लोग जिंदा हैं, जिसका मतलब हम में कुछ तो बात है। हम लोग इतने खतरनाक अपोनेंट का सामना करने के बाद भी सही सलामत है। ऊपर से मैंने अपने नाइट होने की ड्यूटी भी निभाई है। मैंने ये टीम इसलिए बनाई थी ताकि टावर को ये पता चल सके कि हम लोग कितने ताकतवर हैं, और मुझे पूरा विश्वास हो चुका है कि ये बहुत अच्छी टीम है, तो इसीलिए मैं तुम्हारा इस टीम में आने के लिए शुक्रिया अदा करती हूँ। आगे फिर लिहाना के पेट में गुड़गुड़ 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 हो रहा था, मतलब उसको भूख लग रही थी, इसीलिए फिर कोलेट उसके लिए कुछ एप्पल्स लेकर आती है और उसको खिलाने लगती है। मगर फ्लो फ्लो में लिहाना तो कोलेट के एक के बाद एक, एक के बाद एक सारे एप्पल खाए जा रही थी। लेडी कुंभकर्ण थी वो, जो देखकर कोलेट उससे कहती है, कुंभकर्ण कहीं की सब के सब खा जाओगी क्या? अब तो व्हील और बाकी सभी के लिए कोई एप्पल ही नहीं बचे, क्या तुम सच में इतनी बड़ी भुक्कड़ हो? जिस पर लिहाना कोलेट को बताती है, वो दरअसल क्लोज कॉम्बैट मैजिक को यूज करने की वजह से मेरी बहुत सारी फिजिकल और मैजिकल एनर्जी खर्च हो जाती है, और इसीलिए मुझे अपनी एनर्जी को रिकवर करने के लिए ज्यादा खाना पड़ता है, तो इसीलिए तुम प्लीज मुझे भुक्कड़ तो मत बोलो। वहीं पर अब लिहाना का ऐसा बर्ताव देखकर सियोन भी कहने लगता है कि किसने सोचा होगा कि मिस परफेक्ट ऐसी होगी। जिस पर विग्नेल सियोन से कहता है कि हाँ तुमने सही कहा, जब मुझे पता चला कि ये इतनी ज्यादा खाती है तब मैं भी हैरान हो गया था। मैंने तो कुंभकर्ण को फोन भी लगाया कि फटाफट आओ और इसको लेकर जाओ। <laughs> मजाक। आगे फिर विल भी अपनी टिप्पणी देता है कि वैसे तो मैं भी बहुत खाता हूँ, मगर लगता है कि लिहाना मुझसे भी ज्यादा खाती है। जिस पर फिर आगे लिहाना टॉपिक को थोड़ा सीरियस करते हुए विल से कहती है कि वो सब छोड़ो विल, मैं तुम्हें एक बार फिर से थैंक्स कहना चाहती हूँ, क्योंकि बिना तुम्हारे बैटल एक्सपीरियंस और करेज के हम लोग कुछ नहीं कर पाते। जिस पर विल कहता है, अरे ऐसी कोई बात नहीं है, यहाँ पर सभी लोगों ने मेहनत की है, तो इसीलिए इस चीज का क्रेडिट सब लोगों को जाता है। लेकिन नकचढ़ा जूलियस विल की बातें सुनकर चिढ़ जाता है और बकवास करने लगता है, और उसकी बकवास के बीच में ही कोलेट एक एप्पल उसके मुंह में ठूस देती है। चुप रहे। जिसके बाद सियोन विल से कहता है कि वो सब तो ठीक है फ्लंकी, लेकिन ये बताओ कि आखिरकार वो किस तरह की पावर थी जिसने मेरे मैजिक को एब्जॉर्ब कर लिया था। तभी कोलेट भी कहती है कि हाँ तुमने सही कहा, वो पावर सच में कमाल की थी, उसे देखकर तो मैं एक पल के लिए हैरान हो गई थी। जिस पर फिर विग्नेल भी कहता है कि हाँ उस अटैक को देखकर तो ऐसा लग रहा था कि वो किसी तरह की स्पेल ही थी।
जिस पर लिहाना कहती है कि मुझे यह तो पता नहीं कि वो कोई भी मैजिक था या नहीं, लेकिन वहाँ पर कोई स्पेल तो कास्ट नहीं किया गया था और इसीलिए मुझे तो ये बिल्कुल भी समझ नहीं आ रहा कि इसे मैजिक भी कहना चाहिए या फिर नहीं। आगे नकचड़ा जूलियस विल से कहता है, और अगर तुम्हारे पास ऐसी पावर थी ही सही तो तुम्हें हमें पहले ही बता देना चाहिए था, तुम्हारी वजह से तो हम वहाँ पर मरने वाले थे। जूलियस, वापस तूने अपनी बकवास शुरू कर दी, इसीलिए कीकी उसे अपने नाखूनों से नोचने लगती है। तब इन सारी बातों का जवाब देते हुए विल कहता है कि मुझे भी नहीं पता कि वो क्या था, उस टाइम मेरा दिमाग बिल्कुल खाली हो चुका था। तभी कोलेट कहती है कि शायद इसके बारे में हमें प्रोफेसर वोकनर और एडवर्ड कुछ बता सके। लिहाना कहती है कि हाँ तुम सही कह रही हो, और तो और मुझे वो एबिलिटी कुछ अलग ही लग रही थी। तभी विल सभी लोगों से पूछता है, वैसे क्या किसी को पता है कि वो जो यंग लड़का मेजा वेंडर के किंग के साथ में था वो कौन है? जिस पर लिहाना कहती है कि वो शायद फिन ट्राइब का मेंबर होगा, मैंने किताबों में पढ़ा था। एक ट्राइब है जिसके मेंबर्स के पास कोई मैजिक नहीं है, लेकिन उनके पास डंजन के बारे में बहुत ज्यादा नॉलेज है और मेजर्स क्वीन के आने के बाद से उन्होंने टावर के साथ कॉन्ट्रैक्ट किया है कि वो सभी को डंजन में गाइड करेंगे। लोग तो ये भी कहते हैं कि उनके बिना हम डंजन के डीपर फ्लोर तक पहुंच ही नहीं सकते हैं। तभी विल वापस से अपने मन में सोचने लगता है कि मुझे जानना है कि वो कौन सी पावर है जिससे मैंने ग्रैंड ड्यूक को हराया था, और मुझे ये भी जानना है कि वो अजीब सी फीलिंग क्या थी जब मैं उस लड़के से मिला था। यहाँ पर सीन शिफ्ट होता है और दूसरी तरफ हम फिन को देखते हैं जो कि हेडमास्टर से मिलने आया होता है। हेडमास्टर उससे पूछ रही होती है कि तुम डंजन के कितने फ्लोर तक जाकर वापस आ रहे हो, जिसके जवाब में फिन कहता है कि हम लोग इस बार फोर्टी नाइन्थ फ्लोर तक गए थे और मैं आपके लिए एक गिफ्ट भी लेकर आया हूँ। और ऐसा बोलकर वो अपने पीछे बंधे सामान को खोलता है, उसमें से एक टूटा हुआ स्वॉर्ड निकलता है, जो देखकर हेडमास्टर उससे पूछती है कि क्या ये मैच स्लेयर का वेपन है, जिस पर लिन हाँ कहता है। और फिर वो बताता है कि हमें फोर्टीथ फ्लोर पर कुछ इविल ग्रुप मिले थे जिनके साथ हमने लड़ाई की और उसमें हमारे बीस हाई लेवल के मैच मारे गए। हम पीछे हटने का चांस नहीं ले सकते थे, इसीलिए हमने उन्हें मार दिया। और मैं जो ये वेपन लाया हूँ वो डंजन में नेचुरली मिलते नहीं हैं, इसका मतलब वो लोग डंजन में जरूर कोई एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं। आगे वो कहता है कि आरोन ने मुझे वापस डंजन में जाकर इन्वेस्टिगेशन करने के लिए कहा है, इसीलिए मैं इस चीज को एनालाइज करने का काम आप पर छोड़ रहा हूँ। जो सुनकर हेडमास्टर उस स्वॉर्ड को अपने पास रख लेती है और कहती है कि मुझे माफ कर देना, तुम्हें इतना सब करना पड़ रहा है। जिस पर फिन कहता है कि कोई बात नहीं, मगर आप सब इस बात का आप ध्यान रखिएगा। तो ठीक है, अब चलो मेन टॉपिक पर आते हैं। ऐसा बोलकर वो हेडमास्टर की टेबल पर चढ़ जाता है और हेडमास्टर से कहता है कि आप मुझे उस लड़के के बारे में क्यों नहीं बताती? तुम्हें पता है ना कि वॉन्ड्स तुम्हारी टेरिटरी में आती हैं और स्वॉर्ड मेरी टेरिटरी में।
ये सुनकर हेडमास्टर थोड़ी डर जाती है और कहती है कि विल हमारी एकेडमी का एक स्टूडेंट है और वो एक वोंड बनना चाहता है ताकि वो टावर के ऊपर जा सके और मेजा वेंडर बन सके। हेडमास्टर की ये बात सुनकर फिन थोड़ी देर के लिए शांत हो जाता है और फिर कहता है कि ऐसा तो मैंने आज तक कभी नहीं सुना कि एक स्वॉर्ड वोंड बनना चाहता है। तो हेडमास्टर कहती है कि हाँ मैं जानती हूँ कि ये बिल्कुल अनप्रिडिक्टेबल है, लेकिन शायद इससे बहुत कुछ बदल सकता है। जो सुनकर फिन हेडमास्टर के टेबल से नीचे उतर जाता है और कहता है कि अगर ऐसी बात है तो मैं उसे कुछ वक्त के लिए तुम्हारे पास छोड़ देता हूँ, लेकिन मैं उसके ऊपर नजर रखूंगा। जिस पर हेडमास्टर कहती हैं कि हाँ तुम्हें जो भी ठीक लगे वो करो। यहाँ पर सीन शिफ्ट होता है और दूसरी तरफ हम लोग विल को देखते हैं जो कि ट्रेनिंग करने लग गया था। तभी वहाँ पर कोलेट आती है और कहती है कि गजब आदमी हो यार तुम, अभी तक सभी लोगों की इंजरी ठीक नहीं हुई और तुम ट्रेनिंग करना शुरू कर दिया। जिस पर विल कहता है वो क्या है ना, मेरे अंदर कुचनिया काटती रहती है, इस वजह से मैं आराम से नहीं बैठ पाता और वैसे भी मुझे बहुत आगे बढ़ना है, इसीलिए मुझे और ट्रेनिंग तो करनी होगी क्योंकि मुझे कहीं पहुंचना है। तभी थोड़ा दूर खड़ा जूलियस कहता है कि इसकी बॉडी कितनी स्ट्रोंग है, ये कोई मेज तो नहीं हो सकता, लगता है कि ये शायद एक ड्वार्फ है। जिस पर विग्नल कहता है कि तुम एक एल्फ के फ्रेंड को ड्वार्फ से कंपेयर मत करो, ये एक वॉरियर है, इसकी हमें रेस्पेक्ट करनी चाहिए। तभी नक चढ़ा सियोन उसके मुंह से विल की तारीफ सुनकर विल को लड़ने के लिए चैलेंज करने लगता है। ये तो पागल ही है यार, एक नंबर का, बेफालतू की लड़ाई करता है। और चैलेंज करने के बाद वो सीधा छत से नीचे कूद जाता है, जिससे उसे बहुत दर्द भी होता है। हुई, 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 हुई। तो कोलेट उसे रुकने के लिए भी कहती है, मगर वो नहीं रुकता। तो विल कहता है कि देखो सियोन, तुम्हें बहुत चोट लगी है, इसीलिए तुम्हें अभी आराम करना चाहिए। जिस पर सियोन कहता है देखो तुम अपनी बकवास बंद रखो, तुमने ग्रैंड मेजिया फेस्टिवल में कहा था कि तुम मेरे साथ बाद में फाइट करोगे और इसीलिए तुम्हें अब अभी मेरे साथ फाइट करना ही होगा। और वैसे भी अगर तुम मुझे ही नहीं हरा सकते तो टावर के ऊपर क्या खाक जाओगे। सियोन की ऐसी नकचढ़ी बातें सुनकर विल मान जाता है, तेरी की तो ने। और फिर दोनों फाइट करने के लिए तैयार हो जाते हैं, जिसके बाद दोनों में धमाधम फाइट शुरू होती है। हम देखते हैं कि विल सियोन के अटैक से बचकर इधर-उधर भाग रहा होता है और ये सब प्रोफेसर एडवर्ड भी देख रहे होते हैं। तभी वहाँ पर अचानक से प्रोफेसर वोकनर आ जाते हैं, छोरा धुमाला कर रहा हो, और उन्हें देखते से सभी लोग वहाँ से भागने लगते हैं। इसके बाद हमें दूसरी तरफ सारे मेजा वोंडर्स को दिखाया जाता है जो कि अपना अपना काम कर रहे होते हैं। फिर कहानी दो महीने आगे बढ़ती है और हम सारे स्टूडेंट्स को क्लासरूम में देखते हैं, जहां पर प्रोफेसर वोकनर कह रहे होते हैं कि स्कूल का ये साल खत्म होने वाला है और सिक्स्थ ईयर के स्टूडेंट होने के लिए ये आपका लास्ट एग्जाम होगा। ऐसा कहकर वो सभी को क्वेश्चन पेपर दे देता है और एग्जाम स्टार्ट हो जाती है। तभी विल अपने मन में कहता है कि मैं पूरी मेहनत करूंगा और एल्फी से तो मिलकर रहूंगा। ठीक है भाई, लेकिन अगले सीजन में, क्योंकि ये सीजन, ये एपिसोड यहीं पर खत्म होता है।